Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 2 hindi Arihant workbook का chapter15 ekki dokki। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। ekki dokki पाठ आधारित प्रश्न, यानी कि जो आपने चैप्टर में पढ़ा है उसी पे आधारित प्रश्न है, उसे सॉल्व करना है। प्रश्नों के सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। एक्की ने जंगल में पेड़ से किसे बंधा हुआ देखा? किसे बंधा हुआ देखा था? मरियल सी भैंस को, मरियल सी बकरी को, मरियल सी गाय को या फिर मरियल से बैल को? किसे देखा था? तो मरियल सी गाय को बंधे हुए देखा था। टिक लगा देंगे। चलते चलते कौन थक गया था? एक्की, दोक्की, गाय या बकरी? एक्की। टिक लगाएंगे। एक्की को दूर से क्या दिखाई दी? नदी, झोपड़ी, वन या पेड़? तो झोपड़ी दिखाई दी। टिक लगाएंगे। एक्की ने किसकी बात मान ली? दोक्की की, बूढ़ी अम्मा की, बाबा की या फिर माँ की? तो बूढ़ी अम्मा की। टिक लगाएंगे। कहानी सुनते ही सीधे जंगल की तरफ कौन भागा? एक्की और दोक्की की माँ, एक्की, दोक्की या बूढ़ी अम्मा? तो दोक्की। टिक लगाएंगे। खाली स्थान भरिए। एक केस वाली का एक ही बाल था। ठीक है, अब यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, इसमें जो सही है उसे आपको लिखना है। तो इसमें क्या होगा? बाल। एक केस वाली का एक ही बाल था। एक्की रुकी और उसने चारों तरफ घूम कर देखा। पास में ही पानी की धारा बह रही थी। ठीक है, एक्की ने गाय के गले में बंधी रस्सी को खोल दिया। सिर से तौलिया हटाते ही दोक्की के दोनों बाल झड़ गए। ठीक है, इस तरीके से आपको इसे बना लेना है। उसके बाद है, नीचे दिए गए कथनों में से सही कथन के लिए सही तथा गलत कथन के लिए गलत का चिन्ह लगाइए। दोनों बहनें अपने अम्मा और बाबा के साथ रहती थी। सही। एक्की बहुत घमंडी लड़की थी। गलत। एक्की ने गाय और मेहंदी की झाड़ी की मदद की थी। सही। एक्की को झाड़ियों ने कांटे चुभो दिए थे। गलत। ठीक है, उसके बाद है दोक्की को गाय ने सींग मारा था। ठीक है, तो सही होगा ये। ठीक है, इसी तरीके से ये सही गलत वाला आपको बना लेना है। उसके बाद है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक्की और दोक्की का यह नाम कैसे पड़ा? तो कैसे पड़ा? तो एक बाल होने के कारण एक्की और दो बाल होने के कारण दोक्की पड़ा। एक्की ने गाय को क्या खिलाया? तो घास फूस इकट्ठी करके गाय को खिला दिया।
बूढ़ी अम्मा ने एक्की को देखकर क्या कहा? तो आ गई मेरी बच्ची, मैं तुम्हारी ही राह देख रही थी। एक्की को कहाँ आकर बहुत अच्छा लगा? तो झोपड़ी में आकर अच्छा लगा। एक्की ने जैसे ही तौलिया हटाया तो क्या पाया? तो उसने देखा कि उसके सिर पर बहुत सारे बाल हैं। एक्की खाना क्यों नहीं खा सकी? खुशी के मारे वो खाना नहीं खा सकी, ठीक है, या खाना नहीं खा पाई, ठीक है। इसके बाद है, घर लौटती हुई एक्की को गाय और झाड़ी ने क्या क्या दिया? तो गाय ने मीठा मीठा दूध दिया और झाड़ी ने हाथों पर रचाने के लिए मेहंदी दी। गाय और झाड़ी ने दोक्की को किस प्रकार हानि पहुंचाई? तो गाय ने सींग मारा और झाड़ी ने कांटे चुभो दिए, तो इस तरह से हानि पहुंचाई। नीचे दिए गई पंक्तियों को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दो बहनें थी, एक का नाम था एक केस वाली और दूसरी का नाम था दोन केस वाली। दोनों बहनें अपने अम्मा और बाबा के साथ एक छोटे से घर में रहती थी। एक केस वाली का एक ही बाल था, इसलिए सब उसे एक ही बुलाते थे। दोन केस वाली बड़ी घमंडी थी, उसके दो बाल थे, इसलिए सब उसे दोक्की बुलाते थे। अम्मा सोचती थी कि दोक्की जैसी सुंदर लड़की तो दुनिया में है ही नहीं, और बाबा उनको सोचने की फुर्सत ही कहाँ, काम में जो उलझे रहते थे। ठीक है, उसके बाद है कि दोक्की हमेशा अपनी बहन पर रौब जमाती रहती। एक दिन एक्की घने जंगल में गई। चलते चलते वह घने जंगल के बीच आ पहुँचे। चारों तरफ सन्नाटा था। अचानक उसने एक आवाज़ सुनी, पानी, मुझे प्यास लगी है, कोई पानी पिला दो। ठीक है, तो ये जो है ना, ये सारा पंक्ति इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा। और अब इसमें जो है ना प्रश्न है तो उसका आपको उत्तर देना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर है, दोनों बहनें कहाँ रहती थी? कहाँ रहती थी? छोटे से घर में, जंगल में, पड़ोसी के घर में, या फिर नानी के घर। तो छोटे से घर में टिक लगा देंगे। दोक्की कैसी थी? अच्छी, सच्ची, घमंडी या झूठी? तो घमंडी थी। दोक्की हमेशा किस पर रौब जमाती रहती थी? अपनी माँ पर, अपनी पड़ोसी पर, अपनी बहन पर या अपने पिता पर? तो अपनी बहन पर टिक लगाएंगे।
अब दोनों बहनों के वास्तविक नाम क्या थे? तो एक केस वाली और दोन केस वाली। दोक्की जैसी सुंदर लड़की दुनिया में है ही नहीं, ऐसा कौन सोचता था? तो अम्मा। अम्मा को दोक्की के बारे में सोचने की फुर्सत क्यों नहीं थी? क्योंकि वो काम में उलझे रहते थे। सॉरी, बाबा को दोक्की के बारे में सोचने की फुर्सत क्यों नहीं थी? क्योंकि वो काम में उलझे रहते थे। ठीक है, एक दिन एक्की कहाँ गई? तो घने जंगल में। पर्यायवाची शब्द लिखिए। अब देखिए पर्यायवाची शब्द लिखना है आपको, जैसे कि बाल, तो बाल का पर्यायवाची क्या होगा? केस। पानी का जल। ठीक है, उसके बाद है भाषा आधारित प्रश्न। नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ मिलाइए। शब्द है और इधर अर्थ है तो इसे आपको मिलाना है। जैसे एक केस वाली, इसका क्या होगा? घ नंबर, जिसके सिर पर एक बाल हो। सन्नाटा मीन्स चुप्पी। हुक्म मीन्स आदेश। मरियल का होगा दुबला या कमजोर। और मदद का सहायता। तो इसे मिला देंगे। लिंग बदलिए, जैसे माता पिता, मुर्गी मुर्गा, बकरी बकरा आदि। अब इसी तरीके से आपको लिंग बदलना है। जैसे कि बहन है तो बहन का क्या होगा? भाई। लड़की का लड़का, बूढ़ी का बूढ़ा और पत्त का पति। ठीक है। सर्वनाम शब्द पर गोला बनाइए। लोग उसे इक्की बुलाते थे। अब इसमें सर्वनाम क्या है? तो लोग है। ठीक है, सॉरी लोग नहीं है, ये सारे जो है ना संज्ञा हो गए और सर्वनाम जो है उसे है। ठीक है, जो कि संज्ञा के बदले में आता हो उसे हम सर्वनाम कहते हैं। तो ये क्या होगा? उसे। इसमें आपको गोला बनाना है, तो इस तरह से आप इसमें गोला बना देंगे अच्छे से। उनको सोचने की फुर्सत ही कहाँ। अब देखिए इसमें क्या होगा कि उनको जो है ना, ये होगा आपका सर्वनाम, इसमें गोला लगाएंगे आप, इस साइड में टिक लगा दीजिए। ठीक है, उसके बाद है मुझे प्यास लगी है, तो इसमें मुझे, मुझे में टिक लगाएंगे और यहाँ पे घेरा लगाएंगे। ये सर्वनाम है, जो भी सर्वनाम शब्द है उसमें आपको टिक ल, घेरा लगाना है, बनाना है। ठीक है, तो आपका ये workbook कंप्लीट हो चुका है इक्की दुक्की। तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.